नमस्कार, पंडित ज्ञान चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, यदि हमारे शास्त्रों की बात की जाए तो गाय को बहुत ही ऊंचा स्थान दिया गया है। गाय को बहुत पवित्र माना गया है और कहा जाता है कि गाय में तैतीस करोड़ देवी देवता वास करते हैं, इसलिए गाय को बहुत अच्छा स्थान दिया गया है। गाय सकारात्मक ऊर्जा का भंडार होती है। गाय के आसपास, घर के आसपास अगर गाय होने का मतलब है कि आप सभी तरह के संकटों से दूर रहकर सुख और समृद्धि का जीवन जीते हैं। अगर गाय को प्रतिदिन भोजन कराने से, अगर दोस्तों गाय को प्रतिदिन भोजन कराते हैं तो घर में धन, सुख, शांति, समृद्धि आती है। गाय को खाना खिलाने से सभी तरह की परेशानियां, सभी आर्थिक परेशानियां आपसे दूर हो जाती हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको इसी बारे में बात बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं पंडित ज्ञान चैनल और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं गाय को एक छोटी सी चीज खिलाने से कैसे आप हर प्रकार के धन, सुख, समृद्धि, सौभाग्य के मालिक बन सकते हैं और अपनी हर प्रकार की मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। अगर आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो आप एक लाइक जरूर दें। दोस्तों चलिए बात करते हैं गाय के बारे में। दोस्तों गाय के बारे में हम सब जानते हैं तैतीस करोड़ देवी देवताओं का वास होता है और गाय को इसीलिए माता का दर्जा भी दिया गया है। और हिंदू लोग गाय की पूजा करते हैं और गाय को अपनी माँ का दर्जा दिया करते हैं और गाय को वो माता कहकर पुकारते हैं। हमारे हिंदुस्तान में हिंदू लोग गाय की पूजा करते हैं, इसलिए हिंदू धर्म ग्रंथों में कहा जाता है जो लोग अपने घर से सबसे पहले गाय की रोटी निकालते हैं उसके घर में तैतीस करोड़ देवी देवता वास करते हैं और उस घर में कभी भी कोई दुख नहीं आता है। घर में बनी ताजी आटे की सब्जी गाय को रोटी खिलाने से सभी देवी देवता आपसे प्रसन्न हो जाते हैं और उस घर के व्यक्ति की हर मनोकामना पूर्ण हो जाती है। उस घर में कभी कोई परेशानी भी नहीं आती है। इसके साथ ही वह धन धान्य से भरा रहता है। हिंदू धर्म में कहा जाता है कि सुबह उठकर नहा धोकर तरोताजा होकर पूजा करने के बाद सबसे पहली रोटी गाय को खिलानी चाहिए और फिर अन्य सदस्य को खाना खाना चाहिए। अगर आप रोटी के साथ साथ गुड़ की डली डालकर गाय को खिलाते हैं तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। और रोटी खिलाने से आदमी की आर्थिक स्थिति बहुत मजबूत होती है, आर्थिक परेशानियों से छुटकारा मिलता है, व्यक्ति जल्द ही अमीर हो जाता है और उस व्यक्ति के घर में और उस व्यक्ति की सारी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। इसके बाद कहा जाता है कि गाय को रोटी खिलाने से राजा रंग जो हो चुका है वह भी रंग से राजा बन जाता है। कुत्ते को रोटी खिलाने से आपको अपने दुश्मनों से छुटकारा मिलता है। कुत्ते को अगर आप प्रतिदिन भोजन खिलाते हैं तो आपको सभी दुश्मनों से छुटकारा मिल जाता है। वह व्यक्ति निडर हो जाता है। कुत्ता पालने से लक्ष्मी आपके घर में आती है। कुत्ता अपने घर में सारी सदस्यों की बीमारी भी ले लेता है। पितृपक्ष में कुत्ते को मीठी रोटी आपको वैसी खिलानी चाहिए। इसके साथ ही दोस्तों हम बात करते हैं आज के कुछ उपायों के बारे में। गाय को रोटी खिलाने से सभी तरह की वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। गाय को भोजन कराने से अनिष्ट ग्रह और शत्रु आदि का नाश होता है और भगवान जी प्रसन्न हो जाते हैं। लक्ष्मी माता भी आपके ऊपर मेहरबान रहती हैं और अगर आप गाय को रोटी खिलाते हैं तो सभी प्रकार के रोग भी आपसे दूर हो जाते हैं। पक्षी के बारे में बात की जाए तो पक्षी को यदि आप दाना खिलाते हैं तो इससे आपके व्यापार, नौकरी आदि का लाभ होता है। घर में खुशियाँ बढ़ जाती हैं, खुशियों के द्वार भी खुल जाते हैं। इसके अलावा चींटी को शक्कर मिला हुआ आटा खिलाने से अगर आप आटा खिलाते हैं तो आप कर्ज मुक्त हो जाते हैं और धन संबंधी सारी परेशानियाँ भी खत्म हो जाती हैं। मछली को खिलाने से बढ़ती है आपके मान सम्मान। जी हाँ दोस्तों, मछली को यदि आप खाना खिलाते हैं या आटे की गोलियाँ खिलाते हैं तो आपका समाज में मान सम्मान बढ़ जाता है। इसी के साथ आपको चावल, दाल, बाजरा जो आपको हो सके, जितना भी आपको हो सके, पक्षी आदि को जरूर खिलाना चाहिए। इससे आपके जीवन में आ रही सभी प्रकार की समस्याओं का अंत होता है। माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आपके घर में धन धान्य से भर जाती है और कभी भी आपको पैसों की तंगी नहीं होती है और कभी भी दुश्मन आपको कोई परेशान नहीं करते हैं। आप जिंदगी में बिल्कुल निडर होकर जीते हैं और आपका जीवन बहुत अच्छा हो जाता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूले। मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें।